नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं जो सीएचओ की वैकेंसी का नया नोटिफिकेशन आया है, जिसमें 1890 पोस्टें कैंसिल हुई हैं, जो डायरेक्ट वैकेंसी वाली थी। उसमें उन स्टूडेंट्स को कैसे फॉर्म अप्लाई करना है, कहाँ पे अप्लाई करना है, और जो पुराने स्टूडेंट्स हैं जिनके ऑलरेडी अप्लाई है, उनको चॉइस फिलिंग कहाँ पे करना है, इसकी पूरी जानकारी आज हम लेके आए हैं। और इससे पहले आपको बताना चाहता हूँ कि यदि आपको हमारे चैनल आपको पसंद आता है तो आप ये ज़रूर सब्सक्राइब करें। और इससे संबंधित आपकी नई नई जानकारियाँ जो हम यहाँ पे आपको लाते रहें। कई हमारे फ्रेंड्स का हमें कमेंट्स आ रहा है, वो पूछ रहे हैं, सर, जिन लोगों ने सीसीएच का फॉर्म पहले से भर रखा है, उन्हें सर क्या करना है? तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जिन लोगों ने फोर्थ ईयर कंप्लीट के बाद में जिनका सीसीएच कंप्लीट था, उन्हें ये फॉर्म भरना है न्यू सर, न्यू वाले ऑप्शन पे जाके। हम सीधे चलते हैं अपने फॉर्म की ओर। तो ये देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ दिख रहा है आपको डिटेल ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म। तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ देखेंगे कि ये आपका ऑनलाइन डिटेल क्लिनिकल फॉर्म में हमने यहाँ पे अप्लाई में डाल दिया। अब हमें यहाँ पे दो ऑप्शन दिख रहे हैं, एक दिख रहा है आपका ऑलरेडी रजिस्टर्ड और एक दिख रहा है नवीन रजिस्टर्ड। तो जो ऑलरेडी रजिस्टर्ड का जो इस वाला ऑप्शन में हमें उन में जाना है जो C C H six month course के लिए अप्लाई किया था, वो जाएंगे ऑलरेडी रजिस्टर्ड वाले में, और जिनने पहले से पंजीयन किया था और जिन व्यक्तियों ने ऑलरेडी रजिस्टर जो जिनने पंजीयन नहीं किया है सी सी या फिर सी एच ओ के लिए अप्लाई नहीं किया है, या जो फोर्थ ईयर कंप्लीट करने के बाद six month C C H completed course है, वो न्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से एंट्री करेंगे। तो हम पहले समझ लेते हैं न्यू वाले ऑप्शन को। तो जैसे ही हम इसमें जाते हैं, हम यहाँ पे न्यू वाले ऑप्शन में क्लिक करते हैं तो यहाँ हमसे न्यू रजिस्ट्रेशन की जो भी डिटेल आती है, इसमें आपका फुल नेम रहेगा, नेम, ईमेल आईडी, मोबाइल दस नंबर का मोबाइल नंबर, पासवर्ड और एग्री वाले पे क्लिक करके नेक्स्ट आप यहाँ पे आगे साइन इन कर लेंगे, ठीक है। और जो भी फॉर्म भरने की जो जो प्रोसेस है पूरी पूरी कंप्लीट करेंगे और लास्ट में हम स्टडी सेंटर को सिलेक्शन करके वो फॉर्म अपना कंप्लीट करेंगे। तो ये तो हो गया उन लोगों के लिए जो जिन्हों के पास ऑलरेडी सिक्स मंथ का सीसीएच का कोर्स था, क्योंकि उन्हें फिर से अप्लाई करना पड़ रहा है। ऑलरेडी रजिस्टर्ड वाले व्यक्तियों के लिए क्या करना है, तो हम यहाँ देखते हैं कि ऑलरेडी जो रजिस्टर्ड वाले व्यक्ति हैं उन्हें हम ऑलरेडी पे क्लिक करेंगे। जैसे हम ऑलरेडी पे क्लिक करते हैं तो हमें ऑप्शन आता है कि आप ना यूज़र मोबाइल नंबर डालिए जो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है। तो हम यहाँ पे अपना रजिस्टर्ड बाई कर रखा है, ये आप देखिए यहाँ पे अप्लाइड आएगा, आपका एप्लीकेशन नंबर आप यहाँ आ जाएगा, अप्लाइड डेट आपकी यहाँ पे आ जाएगी, सीसीएच जॉब रेफरेंस आ जाएगा, सीसीएच सर्टिफिकेट कोर्स वाला आपको यहाँ पे आ जाएगा। तो अब इसके आगे यहाँ पे क्या करना है ये देखना है, हमें यहाँ पे अप्लाई नाउ पे कंप्लीट कर जो है ना क्लिक करेंगे। जब हम अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ देखेंगे दो ऑप्शन आपके यहाँ पे सामने आएंगे। एक आपका आएगा अवेलेबल प्रोग्राम स्टडी सेंटर्स, दूसरा आपका है प्रोग्राम स्टडी सेंटर प्रेफरेंस।
तो हम इसमें जितने भी हमारे प्रोग्राम स्टडी सेंटर हैं, प्रोग्राम स्टडी सेंटर उनको प्रेफरेंस कर देंगे और लास्ट में हम जाके यहाँ पे confirm and apply submit application पे हम क्लिक करेंगे। अभी ये देखिए आपने, हमने चूँकि यहाँ आपने फॉर्म भरे नहीं है और आपको पूरे के पूरे सब जो भी सब सेंटर हैं उन प्रेफरेंस वाइज आपको सिलेक्ट करते जाना है। मैं आपको कुछ बता देता हूँ कि आपके प्रेफरेंस कैसे सिलेक्ट होंगे। जैसे यहाँ देखिए आप, सपोज़ मैं आपको यहाँ देखता हूँ तो मैं पहले भोपाल का जेपी हॉस्पिटल सेलेक्ट करता हूँ। ये भोपाल का हमने जेपी हॉस्पिटल यहाँ सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पे आपका ऐड एंड प्रेफरेंस में आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे आप एड प्रेफरेंस क्लिक करेंगे, ये देखिए आपका यहाँ पे जेपी हॉस्पिटल में आपका एक नंबर पे आ गया। तो ऐसे ही आपको पूरे के पूरे जो भी सब सेंटर, जो भी इसको स्टडी सेंटर है वो कंप्लीट करते जाना है और लास्ट में फिर जाके यहाँ पे आपको डिक्लेरेशन पे क्लिक करना है और ये आपको इसमें कंफर्म करना है। तो ये आपका पूरा प्रोसेस हो जाएगा। इस प्रोसेस को आपको कंप्लीट करना है और जो आपका लास्ट में जो फॉर्म रहेगा उसको निकाल के आपको रख लेना है प्रोफाइल पे।